Guys welcome back to my channel और आज हम जानेंगे Elephant bird के बारे में जो एक्सटिंक्ट हो चुका है सिर्फ हम ह्यूमन की वजह से। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
नहीं। चुप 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 बिल्कुल चुप।
गाइस आप इसे देख के तो बता ही सकते हैं कि ये कभी उड़ नहीं पाएगा। क्यों? क्योंकि ये इतना भारी होता है और अगर कोई जानवर इस पे हमला कर दे, पर ज़्यादातर जानवर तो कर नहीं सकते, ये खुद ही इतना बड़ा होता है, तो अगर कर दे तो ये अपने लेग्स से बचाव कर सकता है। इसके पास स्ट्रॉन्ग लेग्स होते हैं तो उसी से ये अपना बचाव कर सकता है। तो आप सोच रहे होंगे कि ये रहता कहाँ है। चलिए मैं आपको बता देता हूँ, ये मेडागास्कर के आईलैंड में रहते हैं और ये पूरे 10 फीट जितने बड़े हो सकते हैं और ये ह्यूमन के तो से तो बहुत बड़े होते हैं। और एक चिकन को ले लें तो आप जान ही सकते हैं, अगर ये उस पर पैर रख दिया तो चिकन तो गया। और अगर ये इस समय ज़िंदा होता तो इसका साइज़ इतना बड़ा नहीं हो पाता। क्यों? क्योंकि हम ह्यूमंस ही सारा खाना ख़त्म कर रहे हैं, पूरा पॉल्यूशन फैला रहे हैं, इसीलिए ये इतना बड़ा नहीं हो पाता। आपके मन में आ रहा होगा कि ये एक्सटिंक्ट हो कैसे गया। चलिए मैं आपको बताता हूँ, ये एक्सटिंक्ट हमारी ही वजह से हुआ है। हमारी ही वजह से क्यों हुआ है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। ये हमारी वजह से इसलिए हुआ है, क्यों? क्योंकि हम लोग 6000 साल पहले ये जहाँ रहते थे वहाँ पे हम इंसान पहुँच गए, तो इनका शिकार हम लोग करने लगे, ज़्यादा शिकार करने लगे तो उससे काफ़ी मर गए और इनका हैबिटेट हम लोग बिगाड़ दिए। इनका हैबिटेट नहीं रहेगा तो ये कैसे बच पाएंगे। और ये 43,000 ईयर्स पहले एक्सटिंक्ट हो चुके हैं। और इनका सबसे करीबी रिश्तेदार कौन है, आप थोड़ा वीडियो को पॉज करके सोच लीजिए। मैं आपको कुछ ऑप्शन देता हूँ। आप पहले तो ऑप्शन ये है ऑस्ट्रिच, ईमू, kiwi. इनमें से सोच के आप बताइए कि क्या हो सकता है। वीडियो को पॉज कर लीजिए और अच्छे से सोच के आंसर दीजिए।
आंसर अगर लिख लिए हैं तो मैं आपको अब आप आंसर बता देता हूँ। इनका सबसे करीबी रिश्तेदार है kiwi Bird. Kiwi, आप सोच रहे होंगे kiwi? Kiwi तो इतना छोटा होता है और ये कितना बड़ा होता है, पर नहीं, इनका डीएनए और कीवे का डीएनए मिला के दोनों का एकदम लगभग सेम ही आता है, इसीलिए kiwi इनका सबसे करीबी रिश्तेदार है। और ये दुनिया का सबसे बड़ा ये एग है इनका, और ये दुनिया की सबसे बड़ी बर्ड कहलाई जाती हैं। इससे बड़ी बर्ड कभी दुनिया में पैदा ही नहीं हुई। अगर इसके इतने बड़े अंडे की बराबरी करनी हो तो आपको 150 मुर्गी के अंडे लाने पड़ेंगे। सोचिए इतने ज़्यादा एग्स लाएंगे तब तो इसकी बराबरी हो पाएगी। तो चलिए गाइस, मैं आपको बताता हूँ कि ये खाने में क्या खाते हैं। ये खाने में ट्रॉपिकल फ्रूट्स खाते हैं जहाँ ये रहते हैं मडागास्कर में, और कुछ स्मॉल एनिमल्स जैसे ये नेवलों को खा जाएंगे और छोटी BIRDS को खा सकते हैं, और इनकी बराबरी कोई कर ही नहीं पाएगा, ये इतने ज़्यादा बड़े होते हैं। और आप सोच रहे होंगे कि इन, इस बर्ड के एग की खोज किसने की, तो इस एग की खोज लुइस मार्डन जी ने की है। ये है वो शख्स, इन्होंने Elephant bird का एग ढूंढा, वो भी टूटा हुआ, पूरा ये टूटा हुआ था, पर इन्होंने चिपकाया उस एग को अच्छे से, उन्होंने चिपकाया और इन्होंने फिर इमेजिन किया कि Elephant bird कैसी दिखती है, कैसी होती है। इन्हीं की वजह से हमें पता चला इसका एग कितना ज़्यादा बड़ा होता है। गाइस, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसी वक्त प्लीज़ लाइक कर दें।
नहीं।
चुप! चुप हो जा, सातवीं फेल, चुप! एक शब्द नहीं बोल।
चैनल पे नए हैं तो इसी वक्त सब्सक्राइब करिएगा।
अरे कहना क्या चाहते हो?